दोस्तों, GST में बहुत ही इम्पोर्टेंट डिसीजन दिया गया है। अगर आप GST की अपील को ऑनलाइन फाइल नहीं कर पा रहे हैं किसी टेक्निकल इश्यू के कारण, तो आप इसको ऑफलाइन फाइल भी कर सकते हैं और इस अपील को अपीलेटिव अथॉरिटी के द्वारा रिजेक्ट नहीं किया जा सकता है। दोस्तों, आप देख सकते हैं केस के इफेक्ट इस प्रकार हैं। दोस्तों, टैक्स पेयर के द्वारा चैरिटेबल एक्टिविटी की जाती है और GST ऑफिसर के द्वारा ऑर्डर पास किया गया, इसके अगेंस्ट टैक्स पेयर ने अपील फाइल करने की कोशिश की, लेकिन GST portal के द्वारा कहा गया कि इस ऑर्डर के अगेंस्ट अपील फाइल की जा चुकी है, जिसकी वजह से टैक्स पेयर पोर्टल पर अपील फाइल नहीं कर पाया, जिसके अगेंस्ट GST ऑफिसर ने एक्शन लेना स्टार्ट कर दिया और कहा कि जो ऑनलाइन अपील की कॉपी है वह सबमिट करे, लेकिन टैक्स पेयर ने कहा कि वह अपील फाइल नहीं कर पा रहा है। दोस्तों, GST में प्रोविज़न दिया गया है कि जो अपील है वो इलेक्ट्रॉनिक फाइल की जा सकती है या अदरवाइज यदि कमिश्नर नोटिफाइड कर देता है, लेकिन जो कोर प्रोसीजर है वो कमिश्नर के द्वारा नोटिफाइड नहीं किया गया था। लेकिन GST रूल में दिया गया है कमिश्नर नोटिफाइड कर सकता है कोई और प्रोसीजर, यानी कि ऑनलाइन के द्वारा कोई और प्रोसीजर भी दिया जा सकता है कि जिसके द्वारा अपील फाइल की जा सकती है। लेकिन अगर चीफ कमिश्नर के द्वारा कोई और फॉर्म नहीं दिया गया अपील फाइल करने के लिए, तो ये माना जा सकता है कि अपील ऑफलाइन या मैनुअली फाइल की जा सकती है। तो दोस्तों, High Court के सामने एक क्वेश्चन था कि अगर किसी टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण जी टैक्स पेयर अपनी अपील फाइल नहीं कर पा रहा है तो अगर टैक्स पेयर ने कोई ऑफलाइन अपील फाइल की है तो क्या उसको रिजेक्ट किया जा सकता है? तो दोस्तों, यहाँ High Court act के अंतर्गत हर व्यक्ति को राइट दिया गया है कि वह अगर किसी ऑर्डर के अंतर्गत अपील फाइल करना चाहता है तो वह अपीलेट अथॉरिटी के पास जा सकता है और अपीलेट अथॉरिटी असीसी की इस राइट को स्टॉप नहीं कर सकती है कि उसने अपील जो है ऑफलाइन फाइल की है। दोस्तों, GST एक्ट के अंतर्गत 108 रूल में ये प्रोविज़न दी गई है कि कमिश्नर नोटिफिकेशन इशू करेगा कि कौन से और मोड है जिसके द्वारा अपील फाइल की जा सकती है। अगर कमिश्नर के द्वारा कोई नोटिफिकेशन इशू नहीं किया गया तो ये माना जा सकता है कि जो दूसरा मोड है वो ऑफलाइन मोड ही होगा, तो ऑफलाइन मोड से आप अपील फाइल कर सकते हैं। इसलिए अगर आप ऑफलाइन मोड से अपील फाइल करते हैं तो उसको रिजेक्ट नहीं किया जा सकता।